नमस्कार, आप देख रहे हैं FaridabadNews. मैं धर्मेंद्र प्रताप सिंह। हमारे साथ हैं सीमा भारद्वाज जी, फरीदाबाद सेक्टर 10 में रहती हैं। इनके खिलाफ एक मुकदमा दर्ज हुआ था। अब इनका कहना है मुकदमा कैंसिल हो चुका है। जिसने मुकदमा दर्ज किया और जिसने दर्ज करवाया, ये उनके खिलाफ कार्रवाई के लिए पुलिस कमिश्नर कार्यालय में आई हैं। कमिश्नर साहब से इन्होंने मुलाकात भी की। आइए देखते हैं क्या है पूरा मामला। मैडम नमस्कार।
नमस्कार जी, मेरा नाम सीमा भारद्वाज है।
हाँ, क्या नाम है आपका? आपने कहा कि मुकदमा दर्ज हुआ जो फर्जी निकला और वो कैंसिल हो गया, तो मुकदमा कब दर्ज हुआ, कौन सी पुलिस चौकी में दर्ज हुआ, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
जी जी
एफआईआर नंबर क्या है?
जी, एफआईआर नंबर है ज़ीरो ट्रिपल सिक्स और नौ नौ तारीख को हमारा कोई झगड़ा हुआ था और ग्यारह दस तारीख को मेरे खिलाफ ये एफआईआर दर्ज हो गई थी। उस सर जी ग्यारह दस दो हज़ार इक्कीस में एफआईआर में उस पर दर्ज हो गई थी।
ग्यारह दस दो हज़ार इक्कीस।
मेरे पास दो ऑप्शन थे, या तो मैं जेल चली जाऊं या फिर मैं फ़ाइट करूं। और मैंने फ़ाइट इसलिए ठीक करी क्योंकि मैं सही थी और मैं इनोसेंट हूँ। मेरे खिलाफ जो मुकदमा दर्ज किया गया था वो गलत ही था, गलत साबित हुआ। मैंने सीपी साहब को आकर यहाँ पर अभी भी दरख्वास्त की है और पहले भी इनको अपने खिलाफ जो मेरे लिए सबूत बताए गए थे वो मैंने साबित किए कि मैं निर्दोष हूँ जनाब। मेरे ऊपर जो ये एलिगेशंस लगाए गए हैं मेरे मेरे परिवार पर, मेरी बूढ़ी माँ पर, सत्तर साल की बूढ़ी माँ पर और मेरे छोटे भाई पर, तो वो एलिगेशंस जो लगे हैं वो गलत हैं। और साहब ने ये तेरह एक तारीख को ये मुकदमा कैंसिल भी कर दिया। लेकिन अब मैं ये चाहती हूँ, मुझे अपनी न्याय की लड़ाई लड़नी है सर, और मैं ये चाहती हूँ जो मुझ पर झूठा मुकदमा दर्ज जिन्होंने किया और जिन्होंने करवाया उन पर मैं कार्रवाई चाहती हूँ। मेरी सीपी साहब से हाथ जोड़कर दरखास्त है कि इन पर कार्रवाई की जाए। जिस तरह मुझ पर एक एक इनोसेंट पर इंसान पर अगर कोई केस होता है तो उस पर क्या बीतती है तो ये आप समझ सकते हैं। लेकिन मैं एक सौ बयासी कोई इतनी बड़ी कोई ऐसी धारा नहीं चाह रही, मैं सिर्फ न्याय की मांग मांग कर रही हूँ। क्योंकि मेरे पीछे भी देखिए तीन हज़ार महिलाएँ खड़ी हैं, मैं एक समाज सेविका हूँ, मेरे मान सम्मान पर ठेस पहुँची, आज पाँच महीने हो गए मुझे यहाँ सफ़र करते हुए, इनके पीछे पीछे भागते हुए। मुझे सिर्फ भगाया जा रहा है और सिर्फ भगाया जा रहा है। अगर कोई महिला आगे बढ़ती है तो प्लीज़ मेरी उन सबसे रिक्वेस्ट है कि उसकी टांग ना खींचे कि वो आगे बढ़ रही है, उसको बल्कि कहते हो ना कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो उसका साथ भी दें। मेरी जो भी इसमें इन्वॉल्व है, जो मुझ पर प्रेशर डलवा रहे हैं, मुझे धमकियां भी मिल रही हैं जान से मारने की। अगर मैं मरती हूँ तो जब मैंने एप्लीकेशन में लिखा हुआ है, अगर मुझ पर कोई भी जानलेवा हमला होता है तो कानून उसका जवाब देगा, एस एच ओ साहब देंगे, चौकी इंचार्ज जी देंगे। क्योंकि मैंने इनको कई बार बताया कि मेरे साथ इस तरह की गलत हरकतें हो रही हैं, लेकिन चौकी इंचार्ज साहब ने हमेशा मुझे यह आश्वासन दिया कि मैडम हम पीछे बैठे हैं, अगर आप पीछे बैठे थे तो ये मेरे साथ ये झूठा मुकदमा मुझ पे क्यों लगाया गया, मेरी सत्तर साल की बुढ़ी माँ को क्यों आरोप एलिगेशंस लगाए गए जो कि झूठे थे। मेरे पास सीसी फुटेज कैमरा भी है सर, मैं वो आपको दिखा सकती हूँ कि मैं निर्दोष हूँ। मुझ पे बस मुझे सिर्फ न्याय चाहिए और इस न्याय के लिए मुझे चाहे कहीं भी जाना पड़े तो मैं ज़रूर जाऊँगी। और बस मैं यही चाहती हूँ।
कहाँ कहाँ गई आप एफआईआर कैंसिल करवाने के लिए? कौन कौन से अफसरों, कौन कौन से मंत्रियों को आपने चिट्ठी लिखी?
मैं सर आ, सर मैं सीपी ऑफिस भी गई, एसीपी साहब के पास भी गई, डीसीपी साहब के पास भी गई, एसएचओ साहब के पास भी गई, चौकी इंचार्ज पर भी हाथ जोड़े मैंने। फिर हार कर जब मैंने देखा मेरा कुछ भी नहीं हो रहा तो मैंने श्री अनिल विज जी को भी लेटर लिख दिया। अनिल विज के पास लेटर लिखते ही मुझे घर में धमकियाँ आनी शुरू हो गई कि आप ऊपर गई तो आपके आपके साथ बुरा हो सकता है। अब बस मैं यही डर भी रही हूँ और मैं लड़ भी रही हूँ, दोनों ही काम कर रही हूँ सर। बट मैं यही चाहती हूँ मेरे साथ इंसाफ और न्याय हो, जिसने भी जो केस किया है और जिसने करवाया है उसके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए।
और जब ये मुकदमा हुआ था तो अखबारों में भी खबरें छपी थी।
हाँ सर, ये चीज़ भी मैं बोलना चाहूँगी, बिना किसी सबूत के, बिना किसी की आ, आ, बिल्कुल आ, जब तक साबित नहीं होता तो आप किसी की मान सम्मान पे इस तरह ठेस नहीं पहुंचा सकते। उसकी अखबार की भी कटेज मेरे पास है, जो कि इन्होंने मेरे खिलाफ अखबार में भी नोटिस दिया सिर्फ मुझे बदनाम करने के लिए। मैं आपको दिखाती हूँ वो, एक सेकंड सर दे दे। ये है श्रीमान, जो अखबार में भी मेरे खिलाफ ये निकाल दिया गया कि ये देखिए कि मुझे सिर्फ बदनाम करने के लिए, मुझे मेरी मान सम्मान पर ठेस पहुंचाने का इनको किसने हक दिया।
तो अखबारों में भी खबरें छप गई। समाज सेविका हैं और महिला संगठन से जुड़ी हुई हैं, इसीलिए इनका कहना है कि मेरी मानी हानि हुई है और फर्जी मुकदमा दर्ज किया गया, मुझे बदनाम किया गया, जबकि मैं गुनाहगार नहीं थी। और दौड़ भाग के बाद इनकी एफआईआर कैंसिल कर दी गई। अब इनकी मांग है कि जिन्होंने फर्जी मुकदमा दर्ज किया उनके खिलाफ आईपीसी एक सौ बयासी के तहत कार्रवाई हो और जिन्होंने दर्ज करवाया उनके खिलाफ भी कार्रवाई हो। बाकी ये जान का खतरा भी बता रही हैं। अब देखते हैं इस मामले में क्या होता है। तो मैडम, कमिश्नर साहब से आप मिली, उन्होंने क्या कहा आपसे?
कमिश्नर साहब ने सर मुझे अभी यही बोला है कि कोई बात नहीं मैडम, आप थोड़ा सा धैर्य रखिए और हम करेंगे कार्रवाई, क्या कर सकते हैं देखते हैं। बस इतना ही कहा। अभी तो बस आश्वासन ही कहूँगी, अभी आश्वासन ही मिला है, कोई ऐसा कमिटमेंट तो नहीं किया कि होएगी होएगी सर।
नहीं, कमिश्नर साहब के बारे में कहा जाता है बहुत ईमानदार आदमी है और कार्रवाई ज़रूर करते हैं। ये वारदात का सीसीटीवी फुटेज है, इसमें आप लोग देख रहे हैं सीमा भारद्वाज जा रही हैं और अपने भाई की दुकान पर खड़ी हो जाती हैं। दूसरी साइड से एफआईआर दर्ज कराने वाली महिला एक बच्चे के साथ आती है, हाथों में पॉलीथीन है और सीमा भारद्वाज को धक्का मारते हुए निकल जाती है। और सीमा जब उन्हें टोकती हैं तो वापस लौटती है और इनका झगड़ा शुरू हो जाता है। वीडियो में साफ-साफ दिखाई दे रहा है। अब मैं एफआईआर पढ़ता हूँ। मकान number 490 housing board colony sector 10 की रहने वाली इंदू नामक महिला ने मुकदमा दर्ज कराया, जिसमें लिखा है, मेरे पड़ोस में सीमा भारद्वाज नाम की औरत रहती है, वह बदतमीज औरत है और मैं या मेरी सासू घर से बाहर निकलते हैं, वह हमसे गाली गलौज करती है। इस बाबत हमने पहले भी सेक्टर 11 की चौकी में दरखास्त दी थी, जिस पर कोई ऐसी कार्रवाई नहीं हुई।
कल दिनांक नौ दस दो हज़ार इक्कीस को समय करीब सात तीस बजे शाम मेरे साथ अपने भाई की शॉप, जो कि शिव मंदिर वाली गली में है, उसने अपने भाई व अपनी माँ के साथ मेरे साथ मारपीट की, मेरे हाथ पर खा गई व उसके भाई ने मेरे हाथ पर डंडा मारा, वह मैं नीचे गिर गई। उसके भाई ने मुझे नीचे गिरे हुए घसीटा और उसकी माँ ने मेरे बाल पकड़कर खींचे और खींचते हुए उन तीनों ने मेरे साथ मारपीट की, लात घूंसों से मुझे बहुत मारा और मारते हुए मुझसे कहा, या तो ये घर खाली करके चले जाओ, नहीं तो तुम दोनों को जान से मार देंगे। मैं और मेरी सास हम बहुत डरे हुए हैं, क्योंकि ये सीमा भारद्वाज ने हमारे आस पड़ोस में सबको तंग कर रखा है और इसके डर के कारण कई लोग मकान खाली करके चले गए हैं और वह अपनी राजनीतिक पहुंच के कारण सभी को डरा कर रखते हैं। अतः जनाब से अनुरोध है, इन तीनों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए और मुकदमा दर्ज किया जाए। पुलिस ने महिला की शिकायत पर मुकदमा दर्ज भी कर लिया, लेकिन CCTV Video आने के बाद खेल बदल गया। आप लोग देख रहे हैं महिला सही सलामत खड़ी है। सीमा भारद्वाज का भाई उसे समझाने का प्रयास कर रहा है, लेकिन महिला ने एफआईआर में लिखवाया है उसकी लातों से, घूंसों से पटक पटक कर, घसीट घसीट कर पिटाई की गई, जबकि ऐसा कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। एक बुजुर्ग महिला को भी मामले में लपेट दिया गया, वो भी शिकायतकर्ता महिला को समझाने का प्रयास कर रही है, उसके बगल में खड़ी हुई है, आप लोग देख सकते हैं दोनों उसे समझा रहे हैं, मारपीट कहीं नहीं हुई है। ये देखिए बुजुर्ग महिला इसको कह रही है आप जाइए यहाँ से। महिला के कपड़े भी नहीं फटे हैं, चुन्नी भी गले में लिपटी हुई है, लेकिन शिकायत में लिखा गया है नीचे पटक पटक कर घसीट घसीट कर मारा गया, तमाम बातें लिखी गई हैं। सीमा भारद्वाज का कहना है मुकदमा झूठा है और इनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए।
हैं। तो ये इन्होंने एप्लीकेशन जो दी है सीपी साहब को, आज की डेट है इसमें। अब देखते हैं इस मामले में क्या कार्रवाई होती है। FaridabadNews से धर्मेंद्र प्रताप सिंह, नमस्कार।